नमस्कार स्टूडेंट्स, पंडित दीनदयाल उपाध्याय shekhawati university के पीजी के Previous ईयर के कहें या Final ईयर के, दोनों के ही जो है वो revolution के फॉर्म अप्लाई होना स्टार्ट हो गए हैं। तो अगर आप लोग M A, M S C, M com तीनों संकाय में से किसी के भी स्टूडेंट हैं तो आप लोग revolution का फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को जो है वो स्टार्टिंग डेट, एंडिंग डेट, क्योंकि बहुत से स्टूडेंट्स को पता ही नहीं है, इसीलिए जो है वो फॉर्म फिलअप होना अभी जो है वो स्टार्ट हो चुके हैं, लेकिन बहुत से स्टूडेंट जो है वो अप्लाई कर ही नहीं पा रहे हैं। जो स्टूडेंट्स को I think जो है वो इन्फॉर्मेशन की कमी रही है, जिसकी वजह से जो है वो अप्लाई नहीं कर पा रहे। तो आप, आप लोगों को जो है वो स्टार्टिंग डेट और लास्ट डेट मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। प्रति प्रश्न पत्र जो कॉस्ट है आप लोगों की वो कितनी आने वाली है वो बताएंगे आप लोगों को, और कितने पेपर्स जो है वो आप अप्लाई कर सकते हैं revolution के लिए वो भी आप लोगों को जो है वो क्लियर आउट कर देंगे। बाकी आप लोगों को हार्ड कॉपी जमा करवानी है या नहीं करवानी है वो भी इस वीडियो में आप लोगों को बता दिया जाएगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले जो है अपन revolution के फॉर्म जो है वो फिलिंग पर चले जाते हैं, revolution form फिलिंग 2023 पर अगर यहाँ पर अपन चले जाते हैं तो अपने पास जो है वो कुछ ऐसा जो है इंटरफेस ओपन हो जाएगा, जहाँ आप लोग जो है वो नीचे की तरफ जाएंगे। ठीक है, तो आप लोग देख सकते हैं एम कॉम के लिए आप लोग के पास में जो है वो क्लियर आप यहाँ पर जो है वो इंस्ट्रक्शन दिया हुआ आप लोग देख सकते हैं एम कॉम के लिए। यहाँ पर स्टार्टिंग जो है वो डेट 4/8/2023 से 19/8/2023 रखी गई है। इसके बाद में आप लोग जो है वो पीजी डिप्लोमा के लिए देख सकते हैं, कई कोर्सेज के लिए जो है वो यहाँ पर स्टार्टिंग डेट जो है वो आप लोग देख सकते हैं 31/7/2023 से 15/8/2023 रखी गई है। पीजी डिप्लोमा कोर्स में और भी है। एमएससी Previous ईयर के लिए आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर केमिस्ट्री के लिए जो है वो, ठीक है, और एमएससी Final केमिस्ट्री दोनों के लिए जो है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं 7/8/2023 से जो है वो 22/8/2023 रखी गई है। जिस भी संकाय से आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, आराम से देख सकते हैं। मैं जस्ट जो है वो स्क्रॉल ही कर रहा हूँ बस, ठीक है, आराम से देखिए इस चीज़ को, ठीक है। और अपनी स्टार्टिंग डेट जो है और लास्ट डेट जो आप लोग यहाँ पर से जो है वो क्लियर आउट कर लीजिए स्टूडेंट्स, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं स्टूडेंट्स की, आप लोगों के प्रति प्रश्न पत्र जो है कॉस्ट रहने वाली है वो कितनी रहने वाली है। तो प्रति प्रश्न पत्र जो कॉस्ट है आप लोगों की वो तीन सौ चालीस रुपये रहने वाली है। एक पेपर अगर आप लोग जो है वो लगाएंगे revolution के लिए तो आप लोगों की जो कॉस्ट है वो तीन सौ चालीस रुपये रहेगी और सत्तर रुपये जो है वो चालान पर अंकित रहने वाला है। इसके बाद में जो है वो आपके बात करते हैं कि आप लोग कितने पेपर जो है वो अप्लाई कर सकते हैं revolution के लिए। तो आप लोग जो है वो फिफ्टी परसेंट पेपर्स को जो है अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप लोग के पाँच पेपर हैं Final ईयर में, ठीक है, या Previous ईयर में, ठीक है, तो आप लोग जो है वो दो या तीन पेपर जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। वहाँ पर आप लोगों के लिए ऑप्शंस आ जाएंगे, आप लोग जो है वो दो या तीन पेपर हार्डली जो है वो आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद में बात करें स्टूडेंट्स हम लोग जो है वो कि आप लोगों को हार्ड कॉपी कहाँ जमा करवानी है, विश्वविद्यालय में जमा करवानी है या महाविद्यालय में जमा करवानी है, तो आप लोगों को कहीं पर भी जो है वो अपनी हार्ड कॉपी जो revolution form की है वो जमा नहीं करवानी, अपने पास ही रखनी है आपको, ठीक है। बाकी अगर डेट जो है वो एक्सटेंड होती है, ठीक है, या कोई नई इन्फॉर्मेशन आएगी तो आप लोगों को इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। बाकी वीडियो देखने के लिए स्टूडेंट्स आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। प्लीज़ इस वीडियो को जो है जितने भी Final ईयर के स्टूडेंट्स हैं आप लोगों के कॉन्टैक्ट में उन तक शेयर कर दीजिए, क्योंकि बहुत जो है वो कम revolution के फॉर्म अप्लाई होना स्टार्ट हो रहे हैं। बाकी thank you for watching this video.